आज मैं आपके लिए lauki ki sabzi की एक इतनी यूनिक सी रेसिपी लाई हूँ जो आपने सोची भी नहीं होगी। आज हम बनाएंगे lauki ki pav bhaji. सच में आप देखकर पता भी नहीं लगा पा रहे ना कि ये रेसिपी मैंने लौकी से बनाई है। सच बताऊं, खाने के बाद तो बिल्कुल भी नहीं बता पाएंगे, ये इतनी टेस्टी बनकर तैयार हुई है। पूरी रेसिपी देखो और बताओ कैसी लगी।
सत श्री अकाल, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का welcome है poonam kaur recipes में। तो चलिए आज की रेसिपी को बनाना हम शुरू करते हैं।
तो आज की रेसिपी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक लौकी ले ली थी। पूरी लौकी का मैंने इस्तेमाल किया है और इसे इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। साथ ही दोस्तों, एक घंटे पहले मैंने चने की दाल ले ली थी जो कि एक कप थी। एक कप चने की दाल को अच्छी तरह से धोकर हम पानी में भिगो देंगे। अगर आपके पास समय है तो एक दो घंटे के लिए भिगो दीजिए, वरना कम से कम चालीस मिनट के लिए तो आप इसे भिगो कर रखिए। उसके साथ ही मैंने यहाँ पर दो कच्चे आलू ले लिए हैं, मीडियम साइज़ के कच्चे आलू हैं दोस्तों ये। इनकी स्किन निकाल कर इन्हें भी इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर हम तैयार करेंगे, जैसे हमने लौकी को काट कर तैयार किया था। तो ये जो है ना तीनों आज की रेसिपी के सबसे मेन इंग्रेडिएंट्स हैं, जो कि हमारी रेसिपी को कमाल का फ्लेवर देने वाले हैं, हेल्दी भी हैं और टेस्टी भी होंगे। तो चलिए देखते हैं। अब मैंने यहाँ पर ले लिया एक कुकर। हमने जो लौकी तैयार की थी काट कर वो अब हम इसमें डाल देंगे। साथ ही चने की दाल को भी मैंने अच्छी तरह से फिर से साफ़ पानी से दो तीन बार वॉश कर लिया, अच्छी तरह से भीगी जा चुकी है। अब वो दाल भी अब हम इसमें ऐड कर लेंगे। साथ ही दोस्तों हमने यहाँ पर जो कच्चे आलू लिए थे वो भी इस स्टेज पर हम इसमें डाल देंगे और उसके साथ ही हम इसमें डालेंगे एक ग्लास पानी। मैंने यहाँ पर बड़े वाले ग्लास लिया है, पानी का जो नॉर्मली होता है वो अब हम इसमें डालेंगे। हमें इसमें इतना पानी डालना है कि जितनी भी चीज़ें हमने ऐड की हैं वो अच्छी तरह से भीग जाएं। इतना ज़्यादा नहीं डालना कि जो पानी है इसके ऊपर आ जाए, नॉर्मल पानी हम इसमें इस्तेमाल करेंगे। साथ ही डालेंगे इसमें नमक और उसके बाद कुकर का ढक्कन लगाकर लो फ्लेम पर चार से पाँच विसल आने देंगे। अब जब तक हमारी वहाँ पे सब्जी और दालें बॉईल हो रही हैं, दूसरी ओर हम इसके लिए तड़का बना लेते हैं। तो कढ़ाई में मैंने पाँच से छः बड़े चम्मच तेल ले लिया। जब तेल हमारा अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे प्याज। तो मैंने दो बड़े साइज़ के प्याज इसमें डाले थे। अगर आपके पास मीडियम साइज़ के प्याज हो तो आप तीन प्याज का इस्तेमाल कर सकते हैं। प्याज को हमें चलाते हुए लाइट लाइट गोल्डन ब्राउन आने तक कुक करना है। लाइक प्याज का जो रंग है हल्का सा सुनहरा होने लग जाएगा। उस स्टेज पर हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच अदरक और लहसुन की पेस्ट का। अगर आपके पास पेस्ट नहीं है तो आप अदरक और लहसुन को पीस कर या कूट कर भी इसमें डाल सकते हैं, बट वहाँ पर आपको इसे अच्छी तरह से मैश करना होगा जो कि ज़रूरी है।
अब जब हमारे प्याज के साथ अदरक और लहसुन भुन जाएगा, फिर हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक से डेढ़ बड़ा चम्मच धनिया पाउडर और एक तिहाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। ये सूखे मसाले हमने प्याज में इसलिए डाले हैं क्योंकि सूखे मसाले प्याज के साथ भुन भी जाएँ और इससे क्या होता है, जो सब्ज़ी हमारी बनेगी ना उसमें रंग भी बहुत अच्छा आता है। तो सूखे मसालों को लो फ्लेम पर 30 सेकेंड के लिए भुनेंगे बस। उसके बाद हमने यहाँ पर डाल देनी है टमाटर की प्योरे। तो मैंने तीन मीडियम साइज़ के टमाटर लिए थे, उन्हें मिक्सर जार में डालकर पीस लिया और इस स्टेज पर हमने वो प्योरे ऐड कर ली है। अच्छी तरह से एकदम स्मूथ पीस कर हम तैयार करेंगे। अब आप देखिए सभी चीज़ें हमने इसमें डाल दी। गैस का फ्लेम लो रखेंगे और इन सभी चीज़ों को बहुत अच्छी तरह से भुनेंगे। दोस्तों हमने सारे सूखे मसाले स्टार्टिंग में डाल दिए थे। अब हमें इसमें दो इम्पॉर्टेंट मसाले डालने हैं। सबसे पहले हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच pav bhaji masala का, जो कि इस रेसिपी को बहुत अच्छा फ्लेवर देगा। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा कि इसमें आप pav bhaji masala डाल पाएँ। अगर आपके पास नहीं है तब फिर आप नॉर्मल मसाले का, गरम मसाले का या सब्जी मसाला कोई भी हो आप यूज़ कर सकते हैं। बट pav bhaji masala इस रेसिपी को एकदम अलग सा फ्लेवर दे देगा। साथ ही अब हम इसमें डालेंगे नमक। तो नमक हमने सब्जियों को बॉईल करते वक्त भी डाला था, तो नमक यहाँ पर थोड़ा सा मैंने ऐड किया है। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया। साथ ही एक छोटा चम्मच हम इसमें बटर डालकर ढक्कन लगाकर पाँच से सात मिनट तक वेट करेंगे कि हमने जो टमाटर की प्योरे इसमें डाली थी वो अच्छी तरह से भुन जाए, कढ़ाई में तेल अलग होने लग जाए। तो अब आप देख सकते हैं ये जो मसाला हमने बनाया है कितना अच्छी तरह से भुना जा चुका है। आप इसका कलर देखिए कितना बढ़िया आया है। साथ ही कढ़ाई में से जो तेल है वो भी अलग हो रहा है। जब हम मसाले को भुनेंगे ना, उस स्टेज पर बटर डालने से क्या होता है, फ्लेवर सब्जी में बहुत अच्छा आता है, तो इसलिए हमने उसमें भी बटर ऐड किया था। अब यहाँ पर जब मसाला भुन जाएगा तो गैस का फ्लेम या तो आप बिल्कुल लो कर दीजिए या तो बंद कर दीजिए। अब दूसरी ओर आते हैं हम अपने सब्जी की तरफ, जो हमने पहले से ही बॉईल करने के लिए रखी थी। पाँच से छः विसल दोस्तों मैंने इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर लगाई और अब आप यहाँ पर देख सकते हैं सभी चीज़ें बहुत अच्छी तरह से बॉईल हो चुकी हैं, अच्छी तरह से पक चुकी है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर पटेटो मैशर की हेल्प ले लीजिए या फिर आप कलछी की भी हेल्प से इस तरह से इसे मैश कर सकते हैं। हमें यहाँ पर सभी चीज़ों को मैश करके रेडी करना है, मतलब दिखना नहीं चाहिए लौकी है, दाल है या आलू है, सभी को बहुत अच्छी तरह से आप मैश कर लें। अब आप देख सकते हैं किस तरह की कंसिस्टेंसी का मैंने इसे बना दिया है। तो ये देखिए बिल्कुल कोई नहीं देख के बता पाएगा कि इसमें लौकी थी या क्या था, बस ये बढ़िया से मैश हो चुका है। तो बस हमारा तड़का पहली ओर तैयार करके रखा था हमने, अब हमने ये मिश्रण भी रेडी कर लिया। गैस का फ्लेम लो है इस स्टेज पर और हमने जो दाल और लौकी का मिश्रण बनाया था वो सारा इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे और इसे बहुत अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए बढ़िया से आप लो फ्लेम पर कलछी को चलाते हुए इसे मिक्स कर लीजिए ताकि सारा जो फ्लेवर है, तड़के का फ्लेवर, वो लौकी और दाल में आ पाए।
हमने यहाँ पर इस रेसिपी में आलू का इस्तेमाल किया था दोस्तों। आलू का यूज़ हमने इसलिए किया है कि pav bhaji की रेसिपी में जो थिकनेस होती है ना, वो इसमें आ पाए, इसलिए हमने यहाँ पर आलू का यूज़ किया। और इससे क्या फ्लेवर भी बढ़ जाता है, तो आलू के आलू के यूज़ से थिकनेस भी अच्छी होगी और फ्लेवर भी बहुत अच्छा आएगा। अब हमने यहाँ पर तड़के के साथ बॉयल सब्जियों को मिक्स कर लिया। उसके साथ ही मैंने यहाँ पर ऐड किया है एक बड़ा ग्लास पानी का और थोड़ा सा रेड और ऑरेंज वाला फूड कलर। तो दोस्तों फूड कलर इसलिए डाला है ताकि बिल्कुल मार्केट जैसा लुक भी दे पाए। टेस्ट तो ऑब्वियसली अच्छा होगा ही, बट मार्केट जैसा लुक अच्छा होता है ना, तो सभी खाने के लिए तैयार हो जाते हैं। वैसे फूड कलर बिल्कुल ऑप्शनल है, मर्ज़ी आपकी है। और इस स्टेज पर पानी मैंने इसलिए डाला था क्योंकि अब हम इसे 15 मिनट के लिए बिल्कुल धीमी आंच पर छोड़ देंगे। अच्छी तरह से ये थिक हो सके, इसमें फ्लेवर आ सके, इसलिए हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। साथ ही मैंने इसमें थोड़ा सा बटर और pav bhaji masala और ऐड कर लिया ताकि ये बहुत अच्छी चटपटी बने। अब बस सब कुछ हमने कर लिया है। बस अब हम क्या करेंगे, ढक्कन लगाएंगे और लो फ्लेम पर 15 से 20 मिनट के लिए इसे छोड़ देंगे। इस रेसिपी में हमने चने की दाल का भी इस्तेमाल किया है ना, तो इस तरह से लो फ्लेम पर छोड़ने से इसकी कंसिस्टेंसी बहुत अच्छी हो जाती है, एकदम बढ़िया सा फ्लेवर आता है। तो अब आप देख सकते हैं 15 से 20 मिनट हो चुके हैं, काफ़ी अच्छी गाढ़ी हो चुकी है हमारी pav bhaji, काफ़ी अच्छा सा फ्लेवर दिख रहा है इसमें आया है और कलर भी बहुत अच्छा है। तो अब बस लास्ट में हम इसके ऊपर डालेंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और ये गर्मा गर्म सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। दोस्तों इस रेसिपी को देखकर कोई भी अंदाज़ा नहीं लगा सकता कि ये जो pav bhaji है हमने लौकी और चने दाल से बनाई है। साथ ही अगर आप इसे खिलाएंगे भी ना किसी को, खाने के बाद भी कोई ये अंदाज़ा नहीं लगा पाएगा कि ये रेसिपी कैसे बनाई गई है। साथ ही दोस्तों घरों में हम बच्चों के लिए जब भी लौकी बनाते हैं तो सभी मुंह बनाने लग जाते हैं। कुछ हेल्दी खिलाने के लिए थोड़ी सी मेहनत करनी पड़े तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये हेल्दी होने के साथ साथ बहुत टेस्टी है, आप पक्का ट्राई करना। अब सब्जी तो हमारी रेडी है, इसके साथ हम बनाते हैं बटर वाले पाव। तो आप चाहें तो वैसे नॉर्मली बटर में पाव को सेक लें, पर यहाँ पे थोड़ा सा लुक भी अच्छा बनाएंगे तो बटर में डालेंगे थोड़े से प्याज, थोड़ा सा हरा धनिया और थोड़ा सा मैंने यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर डाल दिया। एक सेकेंड के लिए अच्छी तरह से इसे थोड़ा सा मिक्स करके सेट कर देंगे। फिर हमने जो यहाँ पर पाव ले ली है उसे बीच में से कट किया है। अब ये जो मसाला है उसमें अच्छी तरह से कोट करेंगे ताकि इसमें जो है फ्लेवर आ सके। वैसे मर्ज़ी आपकी है, आप प्लेन बटर वाली पाव का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरह से हमारी जो pav bhaji है बनकर रेडी हो चुकी है। और आज की रेसिपी में इतनी सारी बाहर की चीज़ों का भी हमने कुछ खास इस्तेमाल नहीं किया है। घर की ही कुछ बेसिक चीज़ों से हम ये होटल जैसी pav bhaji बनाकर तैयार कर सकते हैं।
मैं सच बताऊँ, जब मैंने ये रेसिपी ट्राई की थी ना फर्स्ट टाइम, मेरे घर में सभी को बहुत पसंद आई थी, पर किसी ने भी ये जजमेंट नहीं लगाया कि मैंने इसे लौकी से बनाया है। जब मैंने उन्हें बताया तब जाकर उन्हें पता लगा कि हाँ ये सब्ज़ी लौकी से बनी हुई है, पर सभी को बहुत पसंद आई। तो आप इस रेसिपी को कब ट्राई कर रहे हो मुझे कमेंट्स में बताइए, और ट्राई करने के बाद ये भी बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। साथ ही दोस्तों कमेंट्स में मुझे ये भी लिखकर बताइए कि आप मेरी ये रेसिपीज़ कहाँ से देख रहे हो, कौन से शहर से, कौन सी जगह से देख रहे हो। तो अब मैं आपके साथ मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।